नमस्कार मैं स्वारव आज एक प्रापरटी दिखा रहा हूं आपको जो कि खुदिराव मेट्र स्टेशन से बहुती नजदिक है एमबाइपस से बहुत नजदिक है यहाँ पर मैं जूम करके दिखाने का कोशिश कर रहा हूं गारी जा रहा है सिगनल में आटो रुका हुआ है तो वो है एमबाइपस का जंक्शन और यह है मेट्र स्टेशन यह है खुदिराव मेट्र स्टेशन कलकत्ता गरिया में आ रहा है अगर कोई प्लैनिंग कर रहा है कि कलकत्ता में शिफ्ट होने का तो यह प्रपर्टी बहुती एडवांस हो जाएगा मेरे ख्याल से लोकेशन की सबसाब एक बड़ देख लीजिए मैं आसपास का इलाका दिखा दे रहा हूं आपको क्यूंकि यह आपका में रोट से यहां से हम बाइलेन पर जाने वाले हैं अभी बाइलेन मतलब कितना तो वही चीज मैं आपको दिखाऊंगा कितना दूर है लैंट के बार मैं बता दे रहा हूं एक यह वास्तू कैटेगरी का एक जमीन है दो कठा चार चटक एक कठा मतलब 720 कवर फिट दो कठा चार चटक और 16 चटक में एक कठा होता है तो उससे सब संदाजा लगा लीजेग दो कठा चार चटक जमीन पर यह एक बास्तू जमीन है सामने दस या बाड़ा फिट का रस्ता आ रहा है जैसे इंफर्मेशन फिला लाया हुआ है और यह है यह बाइपस से यह बाइड रोड जो बाइड लेंज आ रहा है उसका इंट्रांस जासे वह बाइक आया उस तरफ सब कंप्लेक्स वगरा हो रहा है आपको देखने में पता चल जाएगा मैं आपको दिखा दूंगा लेकिन यह खुदिराम मेट्र स्टेशन है मेट्रो के इसना नजदीक होने के बावचूद यह प्रपर्टी आ रहा है और प्राइसिंग मेरे ख्याल से काफी रिजनेबल है आप सुनेंगे तो आप भी चौक जाएंगे आप पूरा वीडियो अंतक देखते रहिए आपको समझ में आ जाएगा क्या आपको करना है कि नहीं करना है यह प्रपर्टी लेने के लिए देखिए यह जो रस्ता है मेरे ख्याल से यह पचास साथ मीटर डिस्टेंस होगा वह अंतक मैं वह तक जाते जाते आपको कुछ और डीटल्स आपको बता दूंगा तो जैसे अब देख पार है लगभग पचास मीटर में आ गया यहां से मेट्रो मेरा पीछे हैं मैं एक बार मेट्रो दिखा दे रहा हम आपको ऐसे देख रहा है सिधा जो बराब बिल्डिंग दिखा दे रहा है वह है में प्रॉस कर रहा हूं अगर आप रेसिडेंशल प्लैन कर रहे हैं तो यहां पे पार्किंग के साथ आप अपना घर बनाईए अपनी इसाब से बहुत ही क्लोज है स्टैर अफ लिविंग देख सकते हैं तो रहां अंदाजा लगा लेजिए यह रस्ता बारा फिट का आ रहा है मैं जहां से शुरू किया था वह पचास मीटर छोड़के लगबग पकड़ लीजिए और पच्चिस मीटर आ गया हूं इस तरफ से मैंना आया है इसका ड्रेनिज का भी संक्षन हो गया सब काम तुरंत हो जाएगा आप बस लोकेशन देख लीजिए मेरे ख्याल से बहुत बढ़िया लोकेशन है डीटेल्स मैं आपको बता दे रहा हूं यह सामने जो जमीन देख रहे हैं यह जो रस्ता बाइक के उल्टे तरफ जो जमीन दिखाए दे रहा है आपको यहां से शुरू होड़ा है इसका लेंथ देखिए हैं यह सामने जो रस्ता है यह रस्ता सीधा जाड़ा एम बाइपस में ही अट रहा है और यह दो कठा चार छटक जमीन है और उस तरफ सामने एक बिल्डिंग बना हुआ है वह छे छटा जमीन है लगता उसमें एक मंदिर बनाने का प्रोग्राम है तो कुछ डीटेल्स हम बता देंगे यह एक रिफरेंस आया हुआ है एक प्रपरटी मेरे ख्याल से लोकेशन की साब से तब बहुत ही परफेक्ट था इस तरफ से मैंने आया तो मुझे लगा कि हाँ यह प्रपरटी आपको दिखाना चाहिए तो आप एक बाद देख लीजिए जमीन तो फ्रॉंट स्पेस बहुत ही ज्यादा है उस हिसाब से अगर हम देखते हैं फ्रॉंटेज मैंने साइट प्लैन नहीं देखा फिलाल लेकिन इसका फ्रॉंटेज बहुत बढ़िया है मतलब आप देखिए लेंद के हिसाब से मैं थ स्ट्रेट्री बिल्डिंग बना सकते हैं इसमें तो इसका डीटेल्स और भी मैं आपको बता दूँगा आप एक बड़ देख लीजिए इसका इस तरफ से भी एक रस्ता आ रहा है हाला कि यह लाइट पोस्ट है वो रिलोकेट कर दिया जाएगा अगर आप आगे आते हैं तो बहुती कम पैसे में यह हो जाएगा और यह रस्ता जो है यह डेड एंड है यहाँ पे एक तालाब है चोटा सा तो बहुत नैचरल है आप उस हिसाब से देख लीजिए हो सारा प तो यह प्रॉस्पेक्ट है वाटर बड़ी के पास डिवलप्ट एरिया ऐसा नहीं कि गाउन है ऐसा मत सोचिए का यह प्रपर्टी जैसा मेरिट के हिसाब सारा है अब ही आप आस पास का घर थोरा देखेंगे तो पता चल जाएगा अब देखी इस तरफ से तो मंदिर का एक स्पेस जो है इसको छोड़ के दो कठा चार चाटक जमिन आ रहा है जो की फॉर सेल है और बाकी जो है मंदिर के लिए आपको वह जगा छोड़ के लेना पड़े जातो प्राइस इसका आ रहा है 35 लैक्स और कुछ वगरा एक्स्ट्रा प्राइसिंग है आप उसके बारे मेरि पर आपको बताते हैं और लास में क्या करना पर अगा मतलब की सिसाब से आप यह प्रापरटी खरीत पाएंगे बहुत जल्दी आपके पास यह पॉसिबिलिटी कैसे हो सकते यह प्रपरटी का वह आप भराबात कर लीजिए फिर मैं आपको बता रहा हूं तो कि आछे चोटा काई रूपर आया चे अमा देर मोंदित तो टोटल टाई बास तू लांड पेपर संडेट परसंट होके परसेर कुने काचिका माशेर कुम नी और रफेचे लिए प्राइस बॉले दी स्सक्राइब इस थार्टी फिलगस रेट टोटल टोटल तुकि तो टेंबे ना याकरार बेट टीटे को ट्ट्रब राश्ता वारो फूता चे ने पेपर बेपर बिट लेटे के आचे अमादे शाम ने होचे गिने ट्रेल पीचान होचे गिए इस्टन बाइपास दुटो इपाच्छे, कनेक्शन पाच्छे, संद एल्दम, एदुटो पोजडिव एग और रास्ता तो बलो देखी, द्राबैक होचीगे, रास्ता तो नेरो, बारो फुटेर, और होचीगे एटु में जे रास्ता तेके डाउने, डाउने एशे, टोटाल लोकेशन टाई डा गारेणा, थे पेड़ेसंट, होचीगे, साउने वदेखी, फ्राइबेट कार, शोटा हाती, सभकों मेटयो जूगचे, होचीगें, होचीगे sekार, इथि प्रेज़े होचीगें, साउन're 12, одquesण याली, जीë, होचीग प्रापर्सन्क टोटाल, होचीगे परफने चार्णाश तो जमन आपने शून लेन जे प्रापार्टी मेर्टेद दिख थे के तो ठीकी आछे दाद एक तु भूल कोरे शाली बोले दीजेलन किन्तो बास्तु ही आछे आमी कागो जे देखी दवो शेटा नियों अपनी चीन्ता कोर बेन ना किन्तो आमार जेटा मूल उद्देश चीले भोलवा शेटा एटाई जे अपनी जो मीर फ्रांट ता हीशेब कोरून आमी जेस्ट ही जया गाटा है खुब सर्प्राइज जयातो शुन्दो जो मी मेट्रोर काछा गाछी एरा कमेक्टा रेटे आश्चे खाने मेनिमाम कुरी थे के 25 लागता का तो काठा हावा अबोर्ष्वई उचित बैलुएशा नहीं होई तो ताई आश्पे जेटो मेट्र रेफरेंस से इस्ट आम यह प्रपर्टिटा दिखेंगे लाओं तो बेश भाले लाग लेजन आपने दे रेक्टुचानी दिलंप हिंदी में थोरा बता दे रहा हूँ यह दादा का जो रेफरेंस था यह प्रपर्टि का जो डिटेल्स था वो दादा ने हमको दिया तो इसलिए मैंने दादा के मुह से आपको थोरा सुनवा दिया उसका थोरा जीस्ट जो बिंगॉली नहीं समझते उसके लिए हम बता दे हैं कि प्रपर्टि का मेरिट के हिसाब से बहुत सही है आप चिंता मत किजिए और साली नहीं है यह बास्तु है तो आप अपने हिसाब से प्रपर्टि का अपडेट खुद अपने आप की सबसे जमिन बना सकते हैं सेलर के रिक्रमेंट है कि यहां पे छोटा सा मंदिर बना जाएंगे और अगर साथ में यह जगह भी आता है तो दो कठा दस कठा दस छटाक जमीन आपको कुल मिला के होगा और कॉर्णर फ्लोट है तो मेरे ख्याल से तो बहुत सही होगा तो यही तादा के कहने था के प्रपर्टि का पेपर्स क्लियर है आप लोग निस्चिंतों के आ सकते हैं और आके यह प्रपर्टि ले सकते हैं और प्रसीडियर मैं बता दे रहा हूं आपको अगर आप प्लैनिंग कर रहें कि यह प्रपर्टि लेंगे तो पकड़ लीजिए एक से देरलाक रुपए देके आप टोकेन देके लोग किजेगा इसके बदले में हम लोग से अगरिमेंट और बुकिंग एगरिमेंट वटेवर जो आप कहेंगे वह बना देंगे और एक मेने के बाद बाकी पैसे का अंतिजाम करके आप रेजिस्ट्री कर लेंगे तीस दिन या चालिस दिन के बाद जब सर्चिंग वगरा प्रपर्टि का हो जाएगा सब कुछ क्लिय जारा जाएगा उस टाइम पर तो यह था डिटेल्स और सर्वीस चार्ज हम लोग का एक हैं तो यह हम लोग का एक चार्ज है वह भी आपको पे करना पड़ेगा लेकिन प्रपर्टी जो मैं आपको दिखा रहा हूं इसके बतले में यह फीस कुछ भी नहीं है मेरे ख्याल से यह एक अपर्चुनिटी है तो जो दिमोने होचे अगर लग रहा है कि आपको यह प्रपर्टी खरीदना है तो आप तुरंध हमको संपर किजेगा 8910-851114 यह नंबर पे संपर किजेगा मैं सारोफ कांजिलल प्रपर्टी कंसल्टेंट आपके लिए एक और प्रपर्टी ले हो आप आएंगे तो हम बेट कर सकते ऐसा बात नहीं है कि मुलाकत नहीं होगा सब कुछ सामने होगा और जो सोच रहे हैं कि बहुत कंप्लेक्स से प्रपर्टी कैसे लिया जा सकता है तो उसके लिए मैं आपको एक बात बताना चाहूंगा कि कॉन्पिडेंस देना आपको कुछ करना नहीं परेगा मतलब सब कुछ ऐसे हो जाएगा बस आप अपडेट देते रहिएगा और बाकी जो चीज़े आपके हिसाब के अनुसर होता रहेगा तो यह डिपन कर रहे हैं आप कैसे कितने समय लेकर यह करना चाहा रहे हैं और कौन सा प्रपर्टी कुछ करना होता कि आपको कोई हैज़िटेशन ना हो मतलब कोई भी लोग रह रहे हैं ऐसा नहीं के नया बना हुआ है और देखिए वाटर एक अनदर रिजर्वर बनाया गया है यहां पर वाटर प्रिशर और अच्छा खास बनाने के लिए अभी देखिए वह हुआ आपका मेट्रो स्टेशन मैं जूम करके दिखाने का कोशिश कर रहा हूँ तो आपको कोई ट्रांसपोर्ट का डिपेंडेंसी नहीं है यह एम वाइपस भी वही है तो कलकता में कोई रहने का प्लान कर रहे हैं यहां पर तो आप तुरांट संपर कीजेगा 89108511114 यह नंबर पे तन्ना बाद